आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैप्टर 75 देखेंगे, second last chapter. Finally we are at the end. अब एम लक्ष्मीकांत जो है वो खत्म होने वाली है। खत्म क्या, खत्म ही हो गई है, सिर्फ एक चैप्टर बचा है। इसके बाद अपेंडिक्स है, वो आप देख सकते हैं। अपेंडिक्स में बेसिकली एक तरीके का कंक्लूजन है, जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उसके मीनिंग्स दिए हुए हैं, वो आप देख लीजिए, ठीक है। वो 200-300 पेज की एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। उसमें ऐसा सच कुछ है नहीं पढ़ाने लायक, आ, लेकिन हाँ, ये 76 चैप्टर इंपॉर्टेंट है। तो आज हम देखेंगे फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो हम बात करेंगे भारत की फॉरेन पॉलिसी के प्रिंसिपल क्या हैं। तो भैया हम गांधी जी की फिलॉसफी पे चलते हैं। हम चाहते हैं कि दुनिया हिंसक ना हो, दुनिया में अमन चैन बना रहे, दुनिया में शांति बनी रहे। तो directive principle of state policy article 51 में यह बोलता है कि हम इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को प्रमोट करते हैं, देशों के बीच संबंध अच्छे हों, हम बस यही चाहते हैं और कुछ भी नहीं। कोई दिक्कत हो बातचीत से मामला सुलवाएं, सुलझाएंगे यार, क्या दिक्कत है लड़ने की। एंटी कॉलोनियलिज्म पे भी हम बल देते हैं, ठीक है। भारत खुद भी इससे पीड़ित रहा है, कॉलोनियल, भारत खुद भी ब्रिटिश की कॉलोनी रहा है। तो ब्रिटिश ने दुनिया भर में कॉलोनी बनाई, लेकिन भारत सबसे इंपॉर्टेंट था उनके लिए, ठीक है। तो भारत एंटी कॉलोनियलिस्ट व्यूज रखता है। किसी भी हाल में इंपीरियलिज्म और कॉलोनियलिज्म को बढ़ावा नहीं देना है, चाहे जो हो जाए। इससे क्या होता है, कमजोर देश को एक ताकतवर देश एक्सप्लॉइट करता है, समझ रहे हैं। तो यह चीज है। Anti racialism, racial segregation, racial discrimination, race, caste, creed की वजह से जो डिस्क्रिमिनेशन होता है, जैसे अब अमेरिका में देखिए ब्लैक और व्हाइट, वहां पे ब्लैक्स को कैसे ट्रीट किया जाता है, व्हाइट्स को कैसे ट्रीट किया जाता है। सिविल वॉर 1865 में खत्म हुआ, 100 साल लग गए उनको राइट्स लेने में। मार्टिन लूथर किंग ने जब अपना सिविल राइट्स मूवमेंट चलाया, गांधी जी से इंस्पायर्ड थे, तब जाके 1965 में लॉज बने। लेकिन अभी भी उनके साथ बहुत दिक्कतें हो रही है। अभी आपने देखा ना जॉर्ज फ्लॉयड को कैसे मार दिया, पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो भारत इस चीज को भी बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करता। एंटी रेशियल भारत के व्यू होते हैं कि हम किसी भी तरीके का रेशियल डिस्क्रिमिनेशन बर्दाश्त नहीं करेंगे। फिर ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है, नॉन अलाइनमेंट, नैम। 1945 में जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ और भारत आजाद हुआ 1947 में, दो ब्लॉक्स थे, दो ग्रुप थे। एक था कैपिटलिस्टिक ब्लॉक जो कि अमेरिका लीड कर रहा था, जो कि डेमोक्रेटिक था, और एक था कम्युनिस्ट ब्लॉक जो कि यूएसएसआर लीड कर रहा था, ठीक है।
तो सवाल यह था कि भारत किसके साथ जाए। कोल्ड वॉर शुरू हो गया जो कि 1991 तक चला, और अब नया कोल्ड वॉर शुरू हो गया जो अमेरिका और चाइना के बीच में है, अभी इस समय जो चल रहा है। तो कोल्ड वॉर शुरू हो गया, भारत किसके साथ जाए, अमेरिका के साथ जाए कि सोवियत के साथ जाए? अल्टीमेटली सोवियत हमारा दोस्त था, लेकिन हम सोवियत के साथ गए नहीं। हमने बोला ना हम सोवियत के साथ जाएंगे ना हम अमेरिका के साथ जाएंगे, दोनों एग्रेसर हैं, तो हम क्या करेंगे, नॉन अलाइनमेंट। नॉन अलाइनमेंट, हम किसी के साथ नहीं जाएंगे, हम तो अपना ही ग्रुप बनाएंगे। तो इनको थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज बोला जाने लगा, समझ रहे हैं। फिर उसके बाद एफ्रो एशियन, देखिए हमारा जो थोड़ा सा कह सकते हैं जो कहते हैं ना कि दिल, वो अफ्रीकन और एशियन कंट्रीज की तरफ ज्यादा है। हम उनके लिए फील करते हैं, स्पेशली अफ्रीकन के लिए, ठीक है। वहां पे बहुत बुरी हालत है, अभी आप देख ही रहे हैं। हमने इंडोनेशिया के फ्रीडम की बात उठाई, ठीक है, हम अफ्रीका की बात हमेशा उठाते रहते हैं, समझ गए। उसके बाद जो ग्रुप ऑफ 77 1964 का ये जो ग्रुप बना, इसके लिए भी भारत ने बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। फिर Indian Ocean Rim Association for Regional Cooperation 1995 में बनाया गया, सार्क बनाया गया। तो हमारा जो दिल है ना, वो कुछ भी कहिए, हम सबसे पहले प्रेफरेंस अफ्रीकन और एशियंस को देते हैं, ठीक है। तो इसीलिए भारत को बिग ब्रदर बोला जाता है, बड़ा भाई बोला जाता है। श्रीलंका, नेपाल, नेपाल में तो अभी तो केपी ओली की सरकार जो है वो तो कम्युनिस्ट है, तो बड़ा खतरनाक तरीके का उनका व्यू है, काफी एग्रेसिव स्टांस है। आपने देखा ही कैसे मैप उन्होंने रिलीज किया, नया मैप जो काला पानी को लेकर पूरा इशू था, ठीक है, वो एक अलग टॉपिक है, उस पर मैं बनाऊंगा बहुत ही जल्द वीडियो। तो अफगानिस्तान, ये सब भारत को एक बड़ा भाई, बड़े भाई के रूप में देखते हैं कि बड़ा भाई है हमारा, है ना, क्योंकि हम एशियंस की, भारत एक बहुत बड़ा देश है, बहुत बड़ा और बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है, ठीक है, प्रोबेबली दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट देश है भारत, ठीक है। तो हमारी शुरू से नीति ये रही है कि हमको ज्यादा हिंसा नहीं करनी है, इसलिए भारत में सिविल वॉर नहीं हुए, भारत में हिंसक आंदोलन हुए हैं, लेकिन एज सच नहीं हुए कि रेवोल्यूशन आ गया, क्रांति आ गई, क्योंकि हम उसमें विश्वास ही नहीं करते हैं और ना कभी होंगे, कभी नहीं होंगे, क्योंकि हमारी 2000 3000 साल की जो हमारी सोच है ना, वो हिंसक है ही नहीं। हमको धर्म जो है, जो हिंदुइज्म है, वो Hinduism is a way of life, वो हिंसा सिखाता ही नहीं है, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि कभी ऐसा होगा भी नहीं, तो इसीलिए, लेकिन हम ताकतवर हैं, बहुत ताकतवर। आप ये मत समझिएगा हम कमजोर है, बहुत ज्यादा ताकतवर है भैया। चाइना तक पीछे हट गया। आपको एक पार्ट ऑफ द स्टोरी पता है, पता है खाली कि 1962 में वॉर हुआ और चाइना ने भारत को हरा दिया, लेकिन उसके बाद भारत ने कई बार चाइना को पटकनी दी है। 1967, 1980s कई बार चाइना पीछे हटा है। तो आप ये मत समझिए बहुत ज्यादा ताकतवर है भैया भारत, दुनिया की one of the largest army हमारे पास और डिसिप्लिन्ड आर्मी है।
जब भी युद्ध हुआ है आजादी के बाद हमने सबको धूल चटाई है, आप समझ रहे हैं। तो भारत बहुत ताकतवर है, लेकिन भारत अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल नहीं करता है। हम बिल्कुल शांत रहते हैं और जो कमजोर है हमारे अगल बगल के देश, हम उनकी बात उठाते हैं कि ये कमजोर है, इनके राइट्स, इनको भी अधिकार मिलने चाहिए। तो इसीलिए जो पड़ोसी देश है हमारे, भारत को बड़े भाई के रूप में देखते हैं और भारत बड़े भाई का जो कर्तव्य है वो निभाता भी है। पाकिस्तान से भी वो कर्तव्य, भले ही पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल उसका अलग ही स्टांस है, छोटा भाई है पाकिस्तान, लेकिन छोटा भाई इस समय काफी बिगड़ गया है, उसकी हरकतें बड़ी अजीबोगरीब हो गई हैं, लेकिन बड़े भाई का कर्तव्य होता है कि छोटे भाई को ट्रैक पे लेके आए। तो भारत बहुत कोशिश करता है कि पाकिस्तान बिल्कुल सही रास्ते पे चले, लेकिन वो मानते ही नहीं है और वो उसकी सजा फिर भुगत भी रहा है। आप देख ही रहे हैं पाकिस्तान में क्या हालत है, ठीक है। तो ये चीज है। फिर पंचशील बहुत ही इंपॉर्टेंट, पंचशील 1954 जवाहरलाल नेहरू और जाओ एनलाई चाइनीज प्रीमियर जो उस समय थे, ठीक है। तो इन दोनों में देखिए, चाइना में प्राइम मिनिस्टर को प्रीमियर बोला जाता है, तो जो चाइनीज प्रीमियर थे जाओ एनलाई, प्रेसिडेंट वहां के वो थे माओ जेडोंग, ठीक है, उस समय के। तो यहां पे पंचशील एग्रीमेंट साइन हुआ, ठीक है। फाइव प्रिंसिपल ये क्या थे पंचशील एग्रीमेंट में ये बोला गया, सबसे पहले ये भारत और चाइना के बेसिकली बीच में था, क्योंकि चाइना ने 1960 आते आते तिब्बत को अपने कब्जे में ले लिया था, भारत के पीठ पे छोड़ा तो भोका चाइना ने, हिंदी चीनी भाई भाई का नारा दिया, लेकिन चाइना ने भारत को पूरी तरीके से गलत साबित कर दिया, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे, पहला पॉइंट है हम एक दूसरे की इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी की रिस्पेक्ट करेंगे, एक दूसरे के खिलाफ युद्ध नहीं लड़ेंगे, नॉन एग्रेशन, एक दूसरे के इंटरनल अफेयर में जो हमारा इंटरनल अफेयर है, हमारा आंतरिक मामला है, उसमें ज्यादा हस्तक्षेप नहीं करेंगे, इक्वालिटी और म्यूचुअल बेनिफिट के लिए काम करेंगे और साथ में रहेंगे, पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, अमन चैन बनाएंगे। लेकिन यह हुआ नहीं। चाइना ने ज्यादातर चीजों में, देखिए नॉन एग्रेशन तो चाइना आप देख ही रहे हैं कितना एग्रेसिव है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी हुआ नहीं 1962 और, है ना, इंटरनल अफेयर्स, हाँ इसमें चाइना इंटरफेयर कर भी नहीं सकता, ठीक है। म्यूचुअल बेनिफिट के लिए हम काम कर रहे हैं क्योंकि चाइना का इंटरेस्ट है। पीसफुल कोएग्जिस्टेंस हुआ नहीं, अभी आप देख ही रहे हैं। तो इसमें एक दो पॉइंट को छोड़ दें, बाकी पॉइंट जो है ये बहुत ही इफेक्टिव पॉइंट है, है ना। ये किसी की भी देश की फॉरेन पॉलिसी होनी चाहिए और हमारी ये पॉलिसी इसीलिए हम सस्टेन कर रहे हैं। और यही पंचशील पॉलिसी बाद में बर्मा, युगोस्लाविया, इंडोनेशिया सबने अडॉप्ट की, बहुत सारे देशों ने अडॉप्ट की, समझ रहे हैं। उसके बाद कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ की बात करें दोस्तों तो कॉमनवेल्थ समिट होती रहती है, हर साल होती है, आपको पता ही है। उन्नीस सौ तिरासी में नई दिल्ली ने इसको होस्ट भी किया था। देखिए कॉमनवेल्थ क्या है, ब्रिटिश को कॉमनवेल्थ बोला जाता है, ब्रिटिश जो है वो हेड है कॉमनवेल्थ का, ठीक है। जब ब्रिटिश छोड़ के गया 1947 के बाद, तो प्रैक्टिकली उसने देशों को छोड़ दिया। तो उसने बोला कि देखो यार ऐसा है, भले ही हमने छोड़ दिया लेकिन एज अ म्यूचुअल रिस्पेक्ट है ना, एक ग्रुप बनाते हैं, बस ग्रुप बनाते हैं एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट देने के लिए, हमने तुम्हारे ऊपर इतना इतने सालों तक रूल किया है, ठीक है, तो बस एक ग्रुप बनाते हैं जिसको कॉमनवेल्थ बोलेंगे, इसमें उन देशों को रखेंगे जो कभी हमारी कॉलोनी थे, और बस हमको तुम एक थोड़ी सी रिस्पेक्ट दे देना। तो भारत भी मान गया, बोला कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए भारत जो है वो तब से कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन का मेंबर है, ठीक है। वो खाली ऐसे ही है, वो सिर्फ एक तरीके से रिस्पेक्ट ही दिखाने के लिए है, बाकी कुछ नहीं। फिर यूनाइटेड नेशंस, भारत कई बार नॉन परमानेंट मेंबर तो रहा है, लेकिन भारत परमानेंट मेंबरशिप माँगता रहा है, ठीक है। अब इसमें कई ऐसे मतभेद मुझे देखने को मिलते हैं दोस्तों कि आप लोग मतलब कई लोगों का यह मानना है कि जवाहरलाल नेहरू ने सीट ठुकरा दी, है ना, यूनाइटेड नेशन की सीट मिली थी जवाहरलाल नेहरू को। दोस्तों आपको पता नहीं है कहानी क्या थी, है ना। जिस दिन मैं कहानी बताऊँगा, किताबों में लिखा है, ये सब डॉक्यूमेंटेड है, है ना, वो एक पूरा पूरा ही अलग चैप्टर है। आप लोग को लगता है शायद नेहरू के बारे में ऐसा गलत प्रोपेगेंडा चलाया जाता है कि बड़, नेहरू बहुत ही एग्रेसिव थे, है ना, वो बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव थे, ये सब डॉक्यूमेंटेड है, जब आप पढ़ेंगे तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। और कितना बड़ा खेल था यूनाइटेड नेशंस की परमानेंट सीट का। भाई भारत को थोड़ी ना पता था कि तिब्बत जो है वो चाइना में चला जाएगा। तिब्बत चाइना को, तिब्बत को चाइना ने 1960 आते आते पूरा अपने कब्जे में ले लिया, तो भारत को पता ही नहीं था ऐसा हो जाएगा, ठीक है। इस पे कभी हम और दिन बात करेंगे, लेकिन भारत यूनाइटेड नेशंस का मेंबर है और 1945 से है, और भारत जो यूनाइटेड नेशंस के प्रोग्राम है उसका सपोर्ट करता है। भारत की जो फोर्सेज है, United Nation peace keeping force, इस समय साढ़े पांच हजार सैनिक है। भारत जो United Nation peace keeping force है, भारत ने अपने साढ़े पांच हजार सैनिक भेजे हैं और ढाई सौ से ज्यादा सैनिक जो है, सैनिक जो है वो शहीद भी हुए हैं यूनाइटेड नेशंस के लिए काम करते हुए। तो यूनाइटेड नेशंस के जितने भी ऑब्जेक्टिव है भारत ने उसको सपोर्ट किया। फिर डिसआर्मामेंट, ये तो आपको पता ही है, भारत बोलता है न्यूक्लियर वेपन हो ही ना, भारत खुद एक न्यूक्लियर स्टेट है। क्यों है, इसकी कहानी बड़ी लंबी है, आप मेरा लेक्चर देखिएगा नो फर्स्ट यूज पॉलिसी पे, भारत की जो न्यूक्लियर पॉलिसी है उस पर मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आधे घंटे का सेशन है, उसमें मैंने सब अच्छे से बताया है, ठीक है, कि डिसआर्मामेंट ये जो कंसेप्ट है ये क्या है। भारत डिसआर्मामेंट में रीआर्मामेंट नहीं, डिसआर्मामेंट में बिलीव करता है कि अगर न्यूक्लियर वेपन हटाना है तो सबके हटाओ। कोल्ड वॉर एरा में न्यूक्लियर वेपन बहुत ऊपर चले गए थे, ठीक है, इधर अमेरिका और सोवियत ने भर भर के न्यूक्लियर वेपन्स बनाए, है ना, और बाद में 1991 के बाद ये डिसआर्मामेंट का फेज शुरू हुआ। अभी भी काफी न्यूक्लियर वेपन्स है, सिपरी की रिपोर्ट आप देखिए सोलह हजार के, तेरह चौदह हजार के करीब है, ठीक है, that's not a good thing. तो भारत कहता है कि डिसआर्मामेंट होना चाहिए। एनपीटी जो है, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, 1968 में साइन हुई, मतलब इसको ओपन किया गया देशों के लिए। तो अब क्या है, परमानेंट फाइव मेंबर्स को छोड़ के 1968 से पहले जिन्होंने भी न्यूक्लियर टेस्ट किया है, ठीक है, जिन्होंने भी न्यूक्लियर टेस्ट किया है वो न्यूक्लियर नेशन रहेंगे, वो न्यूक्लियर पावर रहेंगे। लेकिन 1968 के बाद अब से ये टेस्ट नहीं होंगे। तो भारत ने बोला क्या बकवास है, ये तो डिस्क्रिमिनेशन है। आप बोल रहे हैं कि 1968 से पहले जिन्होंने न्यूक्लियर टेस्ट किया है, अब उसमें कौन थे? Permanent five nation, P five nation. P five में कौन कौन? यूनाइटेड नेशंस के परमानेंट मेंबर अमेरिका हो गया, सोवियत हो गया, चाइना हो गया, यूके, फ्रांस, मतलब ये पाँच न्यूक्लियर पावर रहेंगे। और हमको आप कह रहे हैं कि हम न्यूक्लियर पावर नहीं हो तो हम ऐसा करेंगे नहीं, ये तो डिस्क्रिमिनेशन है। एक डेट कैसे डिसाइड हो सकती है? ठीक है, ये तो गलत है ना। एक डेट, एक डेट हो गई, एक डेट को उन्होंने बोल दिया कि इस, इसके बाद कोई भी न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेगा। तो भारत ने बोला हम बिल्कुल साइन करने नहीं वाले एनपीटी। या तो अगर आपको न्यूक्लियर वेपन ये डिसआर्मामेंट करना है तो पहले तो इन परमानेंट फाइव मेंबर्स को भी बोलो ये भी अपने न्यूक्लियर वेपन्स डिस्ट्रॉय करें, तब हम इसको साइन कर देंगे। भारत यही बोलता है कि अगर डिसआर्मामेंट करना है, अगर न्यूक्लियर वेपन्स पे रोक लगानी है, तो जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स है परमानेंट फाइव मेंबर्स, पहले उनको खत्म करो, उनके वेपन्स को खत्म करो। जिस दिन वो एनपीटी साइन कर लेंगे, सीटीबीटी साइन कर लेंगे, हम भी साइन कर देंगे। समझ रहे हैं? तो इसीलिए ये भारत की मांग है। अब ये कभी पूरी नहीं होती। तो भारत बोलता है कि ना पूरी होने तो हम नहीं करेंगे तब तक साइन। तो भारत एक न्यूक्लियर स्टेट है। Pakistan, India, North Korea, Pakistan, इन सबने एनपीटी साइन नहीं की है और बाकी परमानेंट फाइव मेंबर्स ने। ठीक है, तो ये चीज है। तो भारत बोलता है डिस्क्रिमिनेटरी, लेकिन भारत फिर भी डिसआर्मामेंट को बोलता है कि हम डिसआर्मामेंट करने के लिए हम अपने सारे न्यूक्लियर वेपन करने, खत्म करने के लिए तैयार है, लेकिन दु, दु, सारी दुनिया के, मतलब दुनिया भर के देशों के न्यूक्लियर वेपन्स खत्म हो तभी हम अपने न्यूक्लियर वेपन्स को डिस्ट्रॉय करेंगे, अब वरना नहीं करेंगे। ये समझ गए, ये प्रिंसिपल है भारत के। ठीक है, इन प्रिंसिपल्स पे चलता है जो भारत की फॉरेन पॉलिसी। ऑब्जेक्टिव क्या है? सबसे पहले तो भारत के नेशनल इंटरेस्ट बना रहे, सारे देशों से अच्छे रिलेशन हम बनाएँ, ठीक है, उनसे जितना हो सकता है उन देशों का यूज करें, हम अच्छा ट्रेड करें, ठीक है, आ, दूसरे देशों की हम ऑटोनॉमी को बरकरार रखें, ठीक है, आ, एक स्टेबिलिटी लेके आए, ग्लोबल ऑर्डर मेंटेन रहे, उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ग्लोबल ऑर्डर ना बिगड़े। टेररिज्म के खिलाफ आखिरी वक्त तक, जब तक टेररिज्म खत्म नहीं हो जाता, आतंकवाद खत्म नहीं हो जाता, आखिरी वक्त तक हम काम करेंगे, ठीक है। परमानेंट फाइव कंट्रीज है, अमेरिका से हमारे समय बहुत अच्छे रिलेशन है, ठीक है, यूरोपियन यूनियन हो गया, जापान, रशिया, चाइना और परमानेंट फाइव कंट्रीज, इन सबके साथ हमारे बहुत अच्छे रिलेशन है। जापान तो हमारा बहुत ही अच्छा दोस्त है, यूरोपियन यूनियन भी भारत के सारे देशों से अच्छे रिलेशन है। देखिए, जब आप शांत रहते हैं ना, मैं आपको आज एक चीज बताता हूं, जब आप शांत रहते हैं, जब आप सेटल रहते हैं, जब आप बहुत हिंसक नहीं होते, जब आप एग्रेसिव नहीं होते, ठीक है, शांत इन द सेंस की शांत मतलब ये नहीं है कि हर किसी की बातें सुन लो, नहीं, सबको काउंटर करो, तर्क से काउंटर करो, लेकिन शांत रह के करो, तो अपने आप आप जीत जाओगे। तो जब आप शांत रहते हो, जब आपका नेचर अच्छा होता है, तो हर कोई आपसे दोस्ती करना चाहता है, हर कोई आपके साथ रहेगा। लेकिन जब आप बहुत ही एग्रेसिव होते हो तो हर कोई आपसे आपको छोड़ के चला जाएगा। ये देख लीजिए, यही है, वॉयलेंट इंसान को कोई प्रमोट नहीं करता, वो बिल्कुल अकेला हो जाता है एक टाइम पे, है ना। तो इसीलिए कहने का मतलब ये है कि भारत, भारत का जो नेचर रहा है, तो भारत अगर एक इंसान होता तो आप समझ लिए वो बिल्कुल शांत होता, तो इससे हर कोई दोस्ती करना चाहता है। इसीलिए भारत से सारे देश दोस्ती करना चाहते हैं, हर कोई भारत का दोस्त है, आपको भारत के दुश्मन मिलेंगे नहीं। भारत एक ऐसा अकेला कंट्री जिसे अमेरिका के भी बहुत अच्छे रिलेशन है, रशिया से भी बहुत अच्छे रिलेशन है, चाइना से भी अच्छे रिलेशन है, ठीक है, चाइना से भी बहुत बढ़िया रिलेशन है, चाइना से भी इतने कोई खराब नहीं है। हमारा ट्रेड जो है, ट्रेड बहुत बिजनेस चाइना से होता है, ठीक है। उसके बाद सार्क नेशन के साथ South Asian Association Regional Corporation, बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो सार्क नेशन है उनके साथ हमको अच्छा, अ, अ, संबंध बना के चलने हैं, समझ रहे हैं। फिर उसके बाद जैसा कि मैंने बताया टेररिज्म खत्म हो, Act East Policy, देखिए लुक ईस्ट पॉलिसी थी ये 1994 में पीवी नरसिम्हा राव ने लॉन्च की थी, लेकिन अब 2014 में Act East Policy, नाम बदल दिया है, काम वही है, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू हम कोऑर्डिनेट करते हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ बना रहे, जैसे बे ऑफ बंगाल में आप बिम्स्टेक आप देखेंगे, ये ऑर्गेनाइजेशन, आईबीएसए, आईओआर, ये जो बे ऑफ बंगाल जो समुद्री रीजन है, ठीक है, यहां पे इकोनॉमिक इंटरेस्ट बना रहे, इसके लिए भी हम पूरा सहयोग देते हैं। यूरोपियन यूनियन जी ट्वेंटी के साथ है हम, ठीक है। तो बेसिकली सब कुछ सही रहे, हम रिलेशन अच्छा रहे, बिजनेस अच्छा होता रहे, सिक्योरिटी ठीक रहे, ग्लोबल ऑर्डर मेंटेन रहे, हिंसा ना हो, टेररिज्म ना हो, जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन उन सबके साथ मिलके चलना, मिलके काम करना, ये हमारे ऑब्जेक्टिव है। अब आखिरी के दो टॉपिक हम देखते हैं, गुजराल डॉक्ट्रिन ऑफ इंडिया और न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन ऑफ इंडिया, ठीक है। गुजराल डॉक्ट्रिन ऑफ इंडिया की बात करें दोस्तों तो देखिए आई के गुजराल आपको पता ही है, 1996 जब कांग्रेस हारी तो उसके बाद किसी की सरकार नहीं बनी, बहुमत थी नहीं, तो गठजोड़ करके एच डी देवेगौड़ा को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार बनी थी, तेरह दिन में गिर गई थी, आई होप आपको याद ही होगा, मतलब याद क्या होगा आपको पता ही होगा, नहीं पता है तो मैं इंडिया आफ्टर गांधी पे पूरा लेक्चर लूंगा तो उसमें बताऊंगा। तो आई के गुजराल उस समय फॉरेन मिनिस्टर थे, तो उन्होंने एक एक बेहतरीन आइडिया दिया कि कैसे हम साउथ एशिया से डील करें। उन्होंने बोला कि इस समय हमको सिर्फ और सिर्फ साउथ एशिया और जो छोटे देश हैं उन पे फोकस करना चाहिए, जिसको गुजराल डॉक्ट्रिन बोला जाता है और जो अभी तक हम फॉलो कर रहे हैं।
इसके बाद देवेगौड़ा के बाद 1996 में ही आई के गुजराल प्राइम मिनिस्टर हो गए। देवेगौड़ा तो बहुत ही कम दिनों में, कम दिनों के लिए प्राइम मिनिस्टर बने थे, फिर सपोर्ट खींच लिया कांग्रेस ने, सरकार गिर गई, आई के गुजराल को प्राइम मिनिस्टर बनाया, फिर सपोर्ट खींचा गया, आई के गुजराल भी गए, मतलब फिर तो इलेक्शन ही हो गए, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो फाइव पॉइंट रोड मैप था ये। इसमें क्या था, सबसे पहले तो जो साउथ एशियन, साउथ एशियन में क्या भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, इनके साथ हम रेसिप्रोसिटी ये छोड़ दें। अब इसका मतलब क्या है? मतलब ये है नेकी कर दरिया में डाल, जो हमारे पड़ोसी देश हैं उनके लिए हम खूब करें, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल, यही हमारे मुसीबत के वक्त में काम आएंगे और बड़े स्ट्रेटेजिक हैं ये, लेकिन बदले में हम इनसे कुछ एक्सपेक्ट ना करें। इससे होगा इनका हमारे ऊपर भरोसा बनेगा। ऐसा ही हुआ ना भूटान के साथ, देखिए नेपाल भी हमारा बहुत टाइम से दोस्त है, श्रीलंका भी, भूटान के साथ आप देखिए ना, बांग्लादेश तो बहुत ही अच्छा। भैया बांग्लादेश में मैंने करंट अफेयर में बताया था ना, अभी चाइना के साथ क्या इशू चल रहा है, चाइना और भारत में कोई प्रॉपर मैपिंग नहीं है। आप मेरा वीडियो देखिएगा, मैंने चाइना और इंडिया के कॉन्फ्लिक्ट पे अभी जो हो रहा है उस पर सेपरेट वीडियो बनाया है, ठीक है। तो भारत और बांग्लादेश में जो बॉर्डर सेटलमेंट हुआ, कमाल, कितना पीसफुली हो गया। जो एनक्लेव सेटलमेंट अभी किया गया कितना अच्छे से, कि इतने एनक्लेव आप रखिए, इतने एनक्लेव हम रखेंगे, चाइना के साथ ही हो ही नहीं पा रहा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि गुजराल डॉक्ट्रिन के थ्रू हमने बांग्लादेश, भूटान, भूटान तो बहुत ही अच्छा, भूटान चाहता तो भारत भूटान को भी अपने पास ले लेता, आजादी के बाद भूटान भारत के पास आ जाता, बहुत आसान था। लेकिन भूटान ने बोला कि नहीं, हमको अलग रहना है, भारत ने बोला कोई बात नहीं, लेकिन भारत भूटान को प्रोटेक्ट करता है। डोकलाम स्टैंड ऑफ पता ही है ना आपको, भूटान और भारत के बहुत अच्छे रिलेशन है। भूटान बिल्कुल छोटा भाई है भारत का, समझ रहे हैं, बहुत अच्छे दोस्त लोग हैं यहाँ पे, भारत की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। भारत ने इसकी रिस्पेक्ट की, चाइना होता तो भूटान को अपने कब्जे में ले लेता, लेकिन भारत ने भूटान की रिस्पेक्ट की। और कहीं ना कहीं चाइना डरता भी है ना, वरना तो आसपास के देशों को वो सबको ले ही ले अपना। भारत चा, चाइना भारत से डरता भी है, ठीक है, कि अगर हम ज्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे तो भैया भारत भी, भारत बहुत ताकतवर देश है। मैंने बताया ना, भारत की ताकत को कोई अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकता। एक्सट्रीमली टैलेंटेड और एक्सट्रीमली हमको गर्व होना चाहिए कि हम भारत जैसे देश में पैदा हुए, ठीक है। हाँ, पॉलिटिकल इश्यूज बहुत है, लेकिन भारत बहुत ही बेहतरीन देश है। बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल, श्रीलंका, इन सब के साथ हमको रेसिप्रोसिटी, जैसा कि मैंने बताया ना, रेसिप्रोसिटी मतलब जैसा आप किसी के साथ व्यवहार कर रहे हैं सेम वैसा ही आपका व्यवहार करे, रेसिप्रोकेट करे, वो वो छोड़ देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद कोई भी साउथ एशियन कंट्रीज, जो भी साउथ एशियन देश है, वो ये तो छोड़ दे, वो मतलब किसी दूसरा देश इनकी टेरिटरी को यूज ना करे, ये चीज छोड़ दे वो। कई बार अमेरिका आप देखिए, अमेरिका देखिए मिडिल ईस्ट में उसने घुसने की कोशिश की और अपनी आर्मी बिठा दी। अमेरिका यही चाहता था, भारत के साथ भी यही चाहता था। भारत ने, अब मैं आपको बताता हूं, चलिए मैं आपको, भारत अमेरिका के साथ नहीं गया, भारत ने परमानेंट सीट, परमानेंट सीट नहीं दी, अमेरिका ने ऑफर की थी, अमेरिका साथ था, लेकिन भारत ने क्यों नहीं की? उसको पता था अगर एक बार हमने ये किया तो हम बन जाएंगे भारत में अमेरिका के बेसिस।
समझ रहे हैं? अमेरिका के मिलिट्री बेसेस बनेंगे जैसे और देशों में अमेरिका करता है, ठीक है। तो गुजराल डॉक्ट्रिन का सेकंड पॉइंट यह था, पहला पॉइंट आप समझ गए, ठीक है, रेसिप्रोसिटी नहीं। दूसरा पॉइंट, पॉइंट यह था कि कोई भी साउथ एशियन कंट्री जो है वो अपने इंटरेस्ट के लिए, ठीक है, मतलब दूसरी कंट्री के इंटरेस्ट के लिए अपनी टेरिटरी को यूज नहीं होने देगा। जैसे अगर अमेरिका चाहे भूटान में कैंप बनाना तो भूटान मना करेगा अमेरिका को कि नहीं, आप हमारे देश में नहीं घुस सकते, ये चीज। उसके बाद कोई भी कंट्री एक दूसरे के इंटरनल अफेयर में इंटरफेयर नहीं करेंगी, वो उनका आपसी मामला है, उनको सुलझाने दो। फिर टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की रिस्पेक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। और जो भी डिस्प्यूट होंगे साउथ एशियन कंट्रीज में वो सिर्फ और सिर्फ बातचीत के थ्रू ही सुलझाए जाएंगे। और साउथ एशियन कंट्रीज को पकड़ो, ये बताया, और अभी तक हम वही करते आ रहा हूं, बहुत सक्सेसफुल हुए। न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन 2003 में आई। न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन दोस्तों, इसमें मेरा पूरा सेपरेट वीडियो आप देख लीजिएगा, नो फर्स्ट यूज पॉलिसी। इसमें क्या है कि जब भारत ने 1998 में, भारत ने 1974 में पहले न्यूक्लियर टेस्ट किया, ऑपरेशन लाफिंग बुद्धा, ठीक है, 1970s में, 1970s में, सॉरी, ठीक है, 72 में। तो, अ, उसके बाद 1998 में किया जब अटल बिहारी वाजपेयी आ गए थे, ठीक है। तो पोखरण, दोनों टेस्ट पोखरण में हुए। तो हुआ क्या था कि जब भारत एक न्यूक्लियर पावर हो गया तो अमेरिका ने खूब जम के गालियां दी भारत को, ठीक है। बिल क्लिंटन थे उस समय बहुत कि ये कर देंगे वो कर देंगे। भारत ने बोला बोलते रहो बोलते रहो, इधर बगल में चाइना है, बगल में पाकिस्तान है, ठीक है, हम ऐसे पड़ोसियों से घिरे हुए हैं, कभी भी हम पे हमला कर दे, बोलते रहो, हमको कोई सुनना नहीं है। तो फिर अमेरिका ने बुलाया भारत को, कंधे पे हाथ रखा, बोला देखो बेटा बहुत अच्छा किया तुमने, बट बेटा सुनो, तुमको क्या करना है, अपनी एक न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन बनाओ। भारत मान गया, भारत ने न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन बनाई, भारत ने साबित कर दिया पाकिस्तान की कोई न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन नहीं है, नॉर्थ कोरिया की नहीं है, भारत की है। भारत नो फर्स्ट यूज पे बिलीव करता है, मतलब हम कभी भी पहले, अभी हालांकि राजनाथ सिंह का स्टेटमेंट आया था कि हम इस पॉलिसी को शायद बदल सकते हैं, पाकिस्तान में और हल्ला मच गया था ये, ठीक है, लेकिन नो फर्स्ट यूज क्या है, हम किसी भी देश पे पहले यूज नहीं करेंगे, पहले हम न्यूक्लियर बॉम्ब कभी भी किसी भी देश में हम यूज नहीं करेंगे। हमारी जो न्यूक्लियर एनर्जी वो पीसफुल पर्पसेस के लिए यूज होगी, लेकिन अगर किसी ने हम पे अटैक किया तो फिर इतना बम मारेंगे कि सारा इलाका धुआं धुआं हो जाएगा, समझ रहे हैं, इतना डिस्ट्रक्शन करेंगे। और बायोलॉजिकल और केमिकल वेपन्स तो बिल्कुल बैन है, है ना, ये तो कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो भारत नो फर्स्ट यूज पे जाता है कि हम यूज पहले नहीं करने वाले, बिल्कुल परेशान मत हो, लेकिन हम पे कोई अटैक ना करे। तो भारत एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर नेशन है। न्यूक्लियर वॉर नहीं होगा दोस्तों, आप ये मान के चलिए, ठीक है ना। न्यूक्लियर वॉर की पॉसिबिलिटी, अब कोई पागल सनकी आ जाए तो अलग बात है, लेकिन कोई भी न्यूक्लियर वॉर अफोर्ड नहीं कर सकता, धरती खत्म हो जाएगी ना। एक न्यूक्लियर वो एक न्यूक्लियर बॉम्ब आया, सब खत्म, सारे देश खत्म। तो कोई भी अफोर्ड भैया, सबको, हर किसी को जीना है इस समय। उसके बाद सेंट्रल एशिया को लेके क्या है, सेंट्रल एशिया में आपका Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan आ जाता है। भारत इसके लिए बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट्स चलाता है, बहुत सारे, जैसे चाबहार पोर्ट, ठीक है, वो भी डेवलप हो रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे चाबहार पोर्ट, हालाँकि वो तो खैर सेंट्रल एशिया में नहीं है, वो तो मिडिल ईस्ट में चला गया, मतलब इधर वेस्ट में चला गया, वो थोड़ा वेस्टर्न एशिया में चला गया। बट सेंट्रल एशिया में बहुत सारे हमने, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान में, ठीक है, बहुत सारे हमने प्रोजेक्ट्स चालू किए हैं, ठीक है। अब बेसिकली यही है कि देखिए, एक तो सेंट्रल एशिया में रिसोर्सेज बहुत ज्यादा है, ढेर सारे रिसोर्सेज हैं, तो हम उन रिसोर्सेज का जब हम यहाँ पे देखिए, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में कोई परमानेंट फ्रेंड और परमानेंट एनिमी नहीं होता, परमानेंट इंटरेस्ट होता है। तो अगर हम कजाकिस्तान में प्रोजेक्ट चलाएँगे तो कजाकिस्तान भी हमको बदले में सपोर्ट करेगा, और यही होता है, समझ रहे हैं आप। तो इसीलिए ये लोग एनर्जी में लॉन्ग टर्म पार्टनर है, हम सेंट्रल एशिया के लॉन्ग टर्म पार्टनर है इन एनर्जी। मेडिकल फील्ड में भी भारत प्रोवाइड करता है, बहुत मदद करता है, समझ रहे हैं। एजुकेशन सिस्टम भारत यूनिवर्सिटीज बनाता है, भारत मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट चलाता है, भारत पैसे से भी मदद करता है, लैंड कनेक्टिविटी, सी कनेक्टिविटी सब है, समझ रहे हैं। जो फाइव सेंट्रल एशियन स्टेट अभी जो मैंने आपको बताया, भारत टेलीमेडिसिन कनेक्टिविटी और सब कुछ, ये सब बड़े स्ट्रैटेजिक नेशंस है ना। तो आप देख रहे हैं ना, भारत हर जगह से, हर जगह से बहुत अच्छे से सबको साथ में लेके चल रहा है। तो ये भारत की खासियत है। उसके बाद आखिरी टॉपिक हमारा Act East Policy of India. ये 2014 में मोदी सरकार ने बोला था, मोदी गवर्नमेंट ने बोला था, नरेंद्र मोदी ने एक स्पीच दी थी कि आप Act East Policy करेंगे, लुक ईस्ट पॉलिसी का जमाना गया, हालाँकि नाम बदला है, काम वही है, ठीक है। 1992 में पीवी नरसिम्हा राव जी ने यह बताया था, ठीक है, लुक ईस्ट पॉलिसी की। अब look east policy act east policy में बदल गया 2014 में। तो अब Act East Policy में क्या है, एक्ट ईस्ट मतलब क्या है, एशिया पैसिफिक रीजन, ठीक है, एशिया पैसिफिक जैसे आसियान देश है जो हमारे, बिम्स्टेक, ठीक है, Japan, Malaysia, Vietnam, Indonesia, Austria, Australia, Singapore और ये इधर अफगानिस्तान, ये बांग्लादेश, ये जितने भी हैं इनसे दोस्ती करो। अब इसमें भी सेम कंसेप्ट है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट्स, इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा है, कल्चरल डायमेंशंस, कल्चरल भी हम कल्चरली भी हम बहुत इनसे कनेक्टेड हैं, ठीक है, कल्चरली भी। अब बुद्धिज्म, बुद्धिज्म इंडोनेशिया भी में भी आपको मिलेगा, वियतनाम में भी आपको मिलेगा, समझ रहे हैं। तो बुद्धिज्म जो है, बुद्धिज्म बहुत जगह फैला। इंडोनेशिया में भगवान राम की रामायण पढ़ी जाती है, भगवान राम की पूजा की जाती है, हालाँकि यहाँ पे मुस्लिम देश है इंडोनेशिया, लेकिन ये सब होता है, ठीक है। तो कल्चरल टाइज भी हैं हमारे। भाई पहले जमाने में अशोक ने क्या किया था, मौर्यन एम्पायर ने बाकायदा एक्सपेडिशंस भेजे थे, जाओ धर्म को प्रमोट करो, बुद्धिज्म को प्रमोट करो। तो हमारे हजारों साल के ये कल्चरल टाइज भी हैं जो कि हमको बाँध के रखते हैं, संस्कृति आपको बाँध के रखती है एक दूसरे से, है कि नहीं। तो यहाँ पे भी स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टमेंट है, हम एक साथ मिलकर काम करते हैं, बिजनेस बहुत अच्छा है, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म्स हैं, ठीक है, बहुत सारे हमने स्पेस एंड टेक्नोलॉजी हो गए, बहुत ऐसे आप देखते होंगे कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है, ठीक है, दस चीजों पे समझौता हुआ है, ठीक है, make in India, smart cities हो गया, skill development, manufacturing, infrastructure, prosperity, ठीक है, ये सब कुछ। और ऑब्जेक्टिव क्या है, इकोनॉमिक कोऑपरेशन बढ़े, हम एक्ट करें, इकोनॉमिक कोऑपरेशन बढ़े, पैसा है, पैसा, पैसे से ही तो चीजें सही होंगी।
ठीक है, पैसे जब हम पैसा आएगा हमारे पास तो कोई भी देश डेवलप होगा। ठीक है, तो इससे सिर्फ भारत के लिए नहीं बल्कि जिन लोगों को जिन देशों को वो साथ में लेके चल रहा है उन सबको फायदा है, सिर्फ भारत कोई फायदा नहीं है। आप समझ रहे हैं? नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करें, नॉर्थ ईस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो बॉर्डर एरिया है। नॉर्थ ईस्ट जो है वो आपको ईस्टर्न कंट्रीज से कनेक्ट करता है, बांग्लादेश से कनेक्ट करता है, चाइना से कनेक्ट करता है, भूटान से कनेक्ट करता है, नेपाल से कनेक्ट करता है। तो नॉर्थ ईस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, उस एरिया को पूरा डेवलप करें। समुद्र से आप सीधा इंडोनेशिया जाइए, वियतनाम जाइए, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो ये सारी चीजें, ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं, सब कुछ मैंने बहुत अच्छे से कवर कर लिया। अब हम आखिरी चैप्टर देखेंगे, चैप्टर 76। तो ढाई महीने का सफर खत्म होने को आया है। मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताइए किसने ये लेक्चर सीरीज को बहुत अच्छे से फॉलो किया, रिगोरसली फॉलो किया, समझ में आई आपको एम लक्ष्मीकांत, एक एक चैप्टर समझ में आया? कौन कौन, मुझे पता है कुछ स्टूडेंट्स को तो मैं पर्सनली जानता हूं जो रेगुलर रहे हैं, ठीक है, तो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि इससे आपने कितना सीखा और शेयर भी करना है, ठीक है। और यह भी बताइए कि किन किन लोगों ने, कमेंट बॉक्स में हाथ उठाइए, ठीक है, और बताइए कि किन किन लोगों ने ये सीरीज को रेगुलरली देखा, ठीक है। कमेंट बताइए, रिप्लाई करूंगा मैं, है कि नहीं, ये कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए और बिल्कुल सच सच बताइएगा, ऐसा खुश करने के लिए मत बताइएगा, ठीक है। तो चलिए कमेंट बॉक्स में लिखिए, और यही चीज मैं सिर्फ लास्ट चैप्टर में भी बोलूंगा। चलिए, तो ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.